वन रेंक वन पैशन नू लेगे साबका फोजियं दे लड़ाई लगता जारी है जिस तैड दिल्ली files ž तैड उघूस कंनो जी दाखल हो चुका है फुन संगर्श नू होड तीज करना लेज साबका फोजियं वलो मीटिंग दो दौर शुरू कर दता गया है अते एस तेहत बटालाज साबका फौजियां दी मीटिंग होई जिस फौज दे कई साबका आला अधिकारी शामल होई एस मौके फ्रंट दे आगुआ ने क्या कि केंदर सरकारवलों एक क्रेंक एक पेंशन दी जो योजना बनाई गई है ओच कई खामिया हन जिना नो दूर करन तक संगर्श जारी रख्या जावेगा इस संस्ता दे सारे मेंब्राने को बहुत अच्छना जवाब दोता है और मिनुक पुरी उनीद है कि हर प्रॉब्लम जद जो भी फेस करेगा उस दी प्रॉब्लम सौल किती जाएगी टाइम से सौल किती जाएगी और होना नो जुरूर जूर इंसाफ को लेगा इस बीटिंग दे दुरान अगली राननिती की तैह हुए जिदे वेच के साथा एक रहेंक एक पैंशन दा मुदा है और बहुत सारिया समस्या ने वो जिकर कीता गया है एक रहेंक एक पैंशन पिछे होना एक केस तियार हो चुक है क्योंके सरकार अभी तक जो हमारी उनताया है एक रहेंक एक पैंशन दिया जो नोटिफिकेशन जारी कीता है उने वे जिन्यमी उनतायाने ओना नो दूर करन वास्ते सरकार रहें तक राजी मत नहीं होई इस वास्ते साडे नाल देश ते बहुती महान एक वकीर ते राम जेट मिलाने जी ने साड़ी मत करना फैसरा कीता है सुप्रीम कोर्ट का केस दर्चकार वास्ते तियार हो चुक है असी सानु आखरी वेचर सुप्रीम कोर्ट सारा उसे तरह जाना पेगा जिदा के छेमें वेचर कमिशन पास्ते दिया ते दसांसाला भाज आके इस साड़ू को टांखी कर दोजी जड़ी है लोग तंतर पर नाली चे रहते हुए हैं कि असी अपनी अबाल प्लग करना किस दा करनी है कि बहुत है हुआ हुआ है जिदा के पहलों भी इसाड़ी बटाला एसूसियेशन दास कल्ब है और पूरे पंजाब दे अंदर इदा नाली चे जड़ा साड़ी बटाला एसी हुआ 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 करना है कि पूरे पंजाब दे वेचे जिल्मेवी साका पाउची में वो हुन तै करनगे के अगली सरकार किरी बननी है और किसे नाला ही चलना है जेड़ा साधी आवाज पारलीमेंट दिवेज बलंद करेगा साधा संगर्ष पूरे परचाब दे वेचे ऐसोगले चालू हो सके और लगातार पुखड़ता लिए बटाला तो गुर्परी सिंग चावलादी रपोर्ट पांच आप टुड़े